है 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 आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है आज किस वीडियो में डिसक्स कर रहे हैं मिनिमल मॉडुलिस प्रिंसिपल की बारे में यह टॉपिक बहुत इंपॉर्डेंट है और मिनिमम या फिर मैक्सिम इन दोनों में से एक कोई प्रिंसिपल आहीं जाता है एक्ज स्टार्टिं में ही पता रखतें कि एनलेटर स्क्षेंच क्या होते हैं तो इस चो फंक्षिंजनट प्रिंसाइब इन साइड ऐंड और क्लोष कॉंट्स कॉंटूर सीके अंदर भी होगा और उस कॉंट और रही होगा ऑर यह उiamo know जिरू होना चाहिए इंसाइड चीमें देन क्या बोल रहा है कि जो फंक्शन करकर आप मॉडूल लेते हैं हां वो मस्ट रीच इट्स मिनिमम वैल्यू ऑन सी कहते हैं जो इसकी जो मिनिममम वैल्यू होगी रीच करेगी किसी ना किसी एक बिंदू सीपर इंसाइड बनी सीपर इस कॉंटोर बर किसी एक पॉइंट पर उसकी मिनिममम वैल्यू जरूर मिलेगी तो चलिए इसी को में प्रूफ करना है तो सबसे पहले मैं यहां पर आपके कॉंटोर बना के दिखा है जिसके अंदर हमारा पूरा रीजन लाई कर रहा है यह हमारा इस इस तो में स्टीटमेंट में पता होगा और आपको बिवी बता दो स्टीटमेंट लिखा वह नहीं आता है सिदा सिदा ऐसे आजए स्टेट एंप्रूफ मिनिमल बॉडूर प्रिंसिपल तो आपको स्टीटमेंट को भी याद रखना है ठीक है तो हमारा फंक्शन जैट अनलेटिक हैं इंसाइट सी में भी अंदर भी और इस पर भी इस रीजन पर भी अगर ऐसा है तो हमारा जो वन पोन एक अगर बात करें वो भी अनलेटिक होगा इंसाइट सी में क्योंकि आपका फंक्शन जैट आपका नॉन जीरू है ठीक ओके बड़ हम यह ज़रूर जानत इस नहीं कर बाती है अगर अपन मोडल एक मैक्सम रिट नहीं पर रही है इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा फॉंक्शन जैड एक जो मोडले से वह भी मिनंबेर रही नहीं कर बाएगी इसके अंदर क्योंकि मैक्स यह नहीं कर पार एक पारिए रहे और अपनकन में आपके वो भी इसके अंदर रिच नहीं कर पाएगी इंसाइड में रिच नहीं कर भाएगी इसका मतलब क्या हुआ और हमारे पात जो फॉंक्शन है वो एनलेटिक है इस वाज़े से वो कंट्यूनेस भी होगा रिजन के अंदर अब अंदर रिच नहीं कर भा रही है तो एक ही चॉइस बच रही है कौन से जो हमारी बाउंटरी है कॉन्टोर सी है इन में से किसी एक पॉइंट पर वह अपनी मिनम्म वैल्यू को रिच करेगा देर्फोर फॉंक्शन जैड मॉडूर प्लीज लाइक कर दो हमारे चैनल पर नाय हो तो इसे सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लो और नेक्स्ट वीडियो आपको जिस टॉपिक पर भी चाहिए उसे कमेंट करके बता दो थैंक्यू